नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। आज हम यूके की एक ऐसी खबर आपके साथ शेयर करेंगे जिसे सुन आप सभी हैरान हो जाएंगे। आप सभी कहेंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। ये खबर आपके लिए भी बहुत ज़रूरी हो सकती है। दरअसल यूके की एक महिला बिना SEX करे हुई प्रेग्नेंट। आप सभी हैरान होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, कोई महिला बिना SEX करे कैसे प्रेग्नेंट हो सकती है। तो इस खबर की पूरी जानकारी हम देंगे आपको विस्तार में। दरअसल यूके में रहने वाली एक महिला ने Social मीडिया पर लोगों से अपनी हैरान कर देने वाली प्रेगनेंसी की कहानी शेयर की है। इस महिला का नाम निकोल है और यह महिला 28 वर्ष की है। निकोल ने बताया कि वह जब 18 साल की थी तब वह अपने बॉयफ्रेंड को डेट कर रही थी। उसने बताया एक दिन ऑफिस में काम करते हुए अचानक निकोल के सीने में जलन होने लगी और चक्कर आने लगे। निकोल को उसकी दोस्त ने प्रेगनेंसी टेस्ट कराने की सलाह दी। जब निकोल ने प्रेगनेंसी टेस्ट कराया तो वह हैरान हो गई, उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। निकोल को पता चला कि वह प्रेग्नेंट है। निकोल हैरान थी कि ऐसा कैसे हो सकता है। उसने अपने बॉयफ्रेंड के साथ कभी भी शारीरिक संबंध नहीं बनाए थे। जब निकोल ने इसके बारे में डॉक्टर को बताया तो डॉक्टर भी सुनकर हैरान थे और वह निकोल की बात मानने से इनकार कर रहे थे। लेकिन जब निकोल ने इसकी पूरी तरीके से जांच कराई तो निकोल को पता चला कि उसे वेजिनिस्मस नाम की कोई बीमारी है। मेडिकल कंडीशन में वजाइना की मांसपेशियां इतनी सिकुड़ने लगती हैं कि शारीरिक संबंध बनाना मुश्किल हो जाता है। निकोल ने बताया कि दिक्कत महसूस होने पर उस समय वह और उसके बॉयफ्रेंड इंटीमेट होने के दूसरे तरीके आजमाते थे। डॉक्टर ने बताया कि SEX ना होने के बावजूद भी अगर किसी तरह स्पर्म फ्लूइड वजाइना में चला जाता है तो भी प्रेगनेंसी हो सकती है। हालांकि यह बहुत ही कम मामलों में होता है और निकोल का मामला उनमें से एक था। निकोल के SEX किए बिना प्रेग्नेंट होने की वजह यही थी। ऐसे हालात में निकोल को डर था कि कहीं उसका बॉयफ्रेंड उसे छोड़ ना दे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसके बॉयफ्रेंड ने उसका पूरा सपोर्ट किया। साथ ही में निकोल का बॉयफ्रेंड डॉक्टर के अपॉइंटमेंट के टाइम हमेशा निकोल के साथ जाता था, क्योंकि डॉक्टरों को निकोल की प्रेगनेंसी पर विश्वास नहीं होता था। बीमारी का पता चलने के बाद निकोल एक थेरेपिस्ट से मिली और उसकी मदद से अपनी मेडिकल कंडीशन से बाहर आ सकी। निकोल ने बताया कि डिलीवरी के समय उसे कोई भी दिक्कत नहीं हुई। हालांकि निकोल और उसका बॉयफ्रेंड अब साथ नहीं रहते। निकोल अब अपनी बीमारी से काफी हद तक उभर चुकी है। निकोल की एक बेटी हुई और उसने कहा, मेरी बेटी मेरे लिए किसी चमत्कार की तरह है। कई लोग मुझे अभी भी वर्जिन मैरी बोलते हैं और यह सुनकर मुझे बहुत हंसी आती है। निकोल की SEX लाइफ अब नॉर्मल हो चुकी है, लेकिन निकोल की प्रेगनेंसी की बात सुनकर लोग अभी भी हैरान हो जाते हैं। ऐसे ही खबर की अपडेट पर रहेगी हमारी नजर। आप देखते रहिए इन खबर। धन्यवाद।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।